अस्सलाम वालेकुम। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने Blending Option के अंदर Bevel का हमने नहीं पढ़ा था कि Bevel कैसे यूज़ करते हैं, उसका पर्पस क्या होता है। इस लेक्चर के अंदर Bevel को देखते हैं। अच्छा, Bevel बेसिकली है क्या, पहले तो बात Bevel होता है कि आपका जो हेडिंग होती है या जो भी टेक्स्ट लिखा होता है उसको प्रोमिनेंट करने के लिए Bevel यूज़ किया जाता है। तो दो तीन ऑप्शन भी और भी हैं, आउटर Bevel है, इनर Bevel है, Emboss है। चलिए अभी फ़िलहाल मैंने एक बैकग्राउंड एक, एक ए फोर साइज़ का पेज लिया। ए फोर साइज़ के अंदर मैंने ब्लू कलर कर दिया और एक टेक्स्ट लिया जिसको थोड़ा मैं डार्क ब्लू कर दिया। अच्छा, अब मैं इसके अंदर जो टेक्स्ट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ एफ एक्स और Bevel and Emboss के ऊपर। अच्छा, नंबर वन Bevel पे क्लिक करते हैं तो आप लाइट सा शेड ब्लैक कलर नज़र आ रहा होगा, ये शेड आना शुरू हो गया क्योंकि बेसिकली क्या ये Bevel है। मैं थोड़ा सा इसको जूम करूँ, ये ठीक है। चलो हम Bevel थोड़ा सा चेंजिंग करते हैं। अब Bevel नंबर वन पे पहले काम ये आता है, आपने Bevel इनर Bevel यूज़ करना, आउटर Bevel. हम इनर Bevel यूज़ करते हैं पहले। इनर Bevel में क्या होता है, इनमें जस्ट आपने हाईलाइट मोड ऑन होता है और हाईलाइट मोड में कलर मैं क्लिक कर लेता हूँ। चलिए थोड़ा सा ब्लैक शेड this, ठीक है, ओके। अच्छा, अब नेक्स्ट इसकी डेप्थ कितनी होगी, मैं इस डेप्थ कम करता हूँ तो ये Bevel, ये Bevel की डेप्थ कम हो रही है, ठीक है। जैसा जैसा अक्सर कार्टून देखे होंगे, कार्टून के अंदर जो टेक्स्ट लिखा आता है वो थोड़ा सा Bevel शेप में होता है कि उभरा होता है, जिससे प्रोमिनेंट टेक्स्ट ज़्यादा होता है, या डिफरेंट पोस्टर के अंदर ऐसा यूज़ किया जाता है Bevel को कि ताकि वर्डिंग की प्रोमिनेंट ज़्यादा हो। अच्छा, हम डेप्थ बढ़ाते हैं, इसका साइज़ Bevel का, ओके, और इसकी सॉफ्टनेस। देखिए अभी एक प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है कि ये बिल्कुल किसी ने खुद ड्रा किया हुआ है। अगर मैं सॉफ्टनेस बिल्कुल ज़्यादा कर दूंगा तो ये थोड़ा सॉफ्ट नज़र आता है, मतलब ये बैकग्राउंड थोड़ा टेक्स्ट के साथ मर्ज हुआ चीज़ है। ओके, और इसकी ये ऑप्शन मोड, मोड पहले भी बता चुका हूँ कि मोड क्या होता है बेसिकली कि आपका जो आपने टेक्स्ट इफेक्ट यूज़ किया हुआ है उसी को आपने कितने परसेंट यूज़ करना है। अगर नॉर्मल कर देंगे तो ये प्रोमिनेंट यही कलर यूज़ हो रहा है। अब मैं ओवरली कर दूंगा तो ये बैकग्राउंड जो आपका एक्चुअल बैकग्राउंड टेक्स्ट का उसके साथ मर्ज कर रहा है इसको, ठीक है। तो आपके ऊपर है कि आपने मोड को तो यूज़ करना है, ठीक हो गया। ओके जी, अब लुक प्रोमिनेंट क्या अब थोड़ा सा अच्छा नज़र आ रहा है। चलिए और थोड़ा देखते हैं इसको। ये था इनर Bevel. इनर Bevel के अंदर जस्ट हाईलाइट मोड ऑन हो रहा है। अच्छा, अगर इनर Bevel के अंदर देख ले, देख लेते हैं, इनर Bevel के अंदर ग्लोस का ऑप्शन है कि अगर क्लिक करते हैं हम इसको थोड़ा सा और प्रोमिनेंट करना है, ओपेसिटी, ठीक है। ये सारी ऑप्शन क्या होती हैं कि इसी के मोर स्टाइल्स हैं।
ठीक है, यानी कि आपके पास ये कॉप डीप है कि मतलब इसके अंदर कितना आप डीप में जाना है, ये आउटर साइड पे जैसा आपको एक मतलब जो आउटलाइन है उसको डिफ्रेंशिएट कर रहा है। ठीक, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं आउटर Bevel की। आउटर Bevel क्या है, जो टेक्स्ट के बाहर वाली साइड यूज होगा, तो आउट ये आउटसाइड पे, अंदर टेक्स्ट कोई हाईलाइट यूज नहीं हुआ, ये बाहर है। और आउटर Bevel के, Bevel के अंदर और आउटर Bevel के अंदर हमारे पास जस्ट शेडो मोड यूज होता है। तो अगर मैं शेडो मोड मैं क्लिक करता हूँ, अगर इसमें शेडो कलर चेंज करते हैं, मैं इसको येलो कर लेते हैं ताकि प्रोमिनेंट हो। ओके, इसके बाद नॉर्मल रखते हैं और इसकी ओपेसिटी ये this one. ठीक है, बेसिकली ये क्या है कि आपका आउटर ग्लो के अंदर शेडो मोड होना है, जिसकी वजह से शेडो को डेप्थ कम ज़्यादा करने से आपका शेडो ये चेंज हो रहा है। शेडो कलर चेंज करेंगे तो शेडो कलर चेंज होगा। इसको मैं अगर ओवरले कर देता हूँ, क्लियर हो गया। अच्छा, नेक्स्ट थोड़ा बात करते हैं स्टाइल के अंदर ही। अभी आउटर ग्लो Bevel का क्या हो गया कि आपके आउटर को Bevel कर रहा है, इनर Bevel आपके इनसाइड के मूव कर रहा है, और आपका Emboss, Emboss क्या होगा बेसिकली आपको दोनों का मर्ज है।
फौज और रेंजर्स की मदद से गैर कानूनी सिक्योरिटी का प्रोग्राम
Emboss बेसिकली क्या है कि आप मतलब अगर आपने किसी जगह पे टेक्स्ट को Emboss करना चाहते हो, कोई स्टैम्प Emboss हुई होती है, वो बहुत वर्डिंग Emboss शो हुई होती है, उसके लिए Emboss यूज किया जाता है। इसको हम नॉर्मल रखते हैं। ऑलराइट, ओके, तो ये जैसा जैसे टेक्स्ट के अंदर इसने Emboss किया हुआ है, बहुत से इफेक्ट्स होते हैं इसके अंदर, वो बात की मैं देखेंगे। नेक्स्ट हम Emboss के बाद बात कर लेते हैं एक पिलो Emboss। पिलो Emboss क्या होता है बेसिकली उसकी डायरेक्शन चेंज करते हैं, एंगल वगैरह, कि एंगल ये थोड़ा चेंज हो जाएगा, हम किस जगह पे Emboss कर रहे हैं, ये शेडिंग कैसी होगी ये।
ओके, अच्छा नेक्स्ट एक और भी है स्ट्रोक एम्बॉस। स्ट्रोक एम्बॉस तब तक काम नहीं करेगा जब तक आपने स्ट्रोक लगाया ना होगा। स्ट्रोक बेसिकली क्या है, आपकी आउटलाइन होती है। तो मैं स्ट्रोक पे क्लिक करता हूँ तो अब ये स्ट्रोक पे लगा हुआ है, उसको एम्बॉस किया हुआ है। देखिए अगर मैं स्ट्रोक पे क्लिक रखता हूँ और Bevel पे टिक ख़त्म कर देता हूँ, इसका मतलब ये, ये जस्ट स्ट्रोक है। अगर मैं दोनों टिक किया हुआ है और Bevel के अंदर ऑप्शन सेलेक्टेड है कि हम स्ट्रोक एम्बॉस कर रहे हैं, तो ये स्ट्रोक भी है और एम्बॉस भी किया हुआ है। तो ये चार तरह के Bevel यूज़ कर सकते हैं, outer bevel, inner bevel, emboss, pillows और स्ट्रोक एम्बॉस, सॉरी पांच। ओके, नेक्स्ट थोड़ी हम बात कर लेते हैं कंटूर की। अच्छा, इसीलिए जो यही ऑप्शन लिखी हुई है ग्लास कंटूर, यही ऑप्शन इसको यहाँ भी लिखा हुआ है। यानी कि आपने दो बार कंटूर यूज़ करना है, आपने एक बार यहाँ से उसकी शेडो चूज़ कर लिया और देन आप फिर कंटूर में गए और यहाँ पे आप ऑप्शन चूज़ कर चेंज करते हैं तो इसकी स्टाइल चेंज हो रहा होगा। अब नेक्स्ट, अच्छा अभी जो ये वर्डिंग है अगर मैं इसको जूम करता हूँ, ये एक प्लेन टेक्स्ट है, मीन टू से इसमें plain word, plain colour white use हुआ है, इसमें कोई भी टेक्सचर यूज़ नहीं किया हुआ। अगर मैं टेक्सचर पे क्लिक कर दूंगा तो इसमें क्या होगा, ये लिटिल बिट लाइट सा वो डॉटेड आना शुरू हो जाएंगी। अब पैटर्न डिफरेंट होते हैं टेक्सचर के, अगर मैं टेक्सचर यूज़ किया हुआ तो उसके पैटर्न हम चेंज करते हैं, इसका स्टाइल चेंज कर रहे हैं बेसिकली हम, ठीक है। तो टेक्सचर से भी चेंजिंग हो सकती है, कलर थोड़ा सा शेड चेंज करने में इजी हो जाएगा, ठीक है। तो Bevel के ज़रिए बेसिकली आपका टेक्स्ट जो होता है वो प्रोमिनेंट किया जाता है, ठीक है। डिपेंड करता है आपका कलर मोड क्या है, थीम मोड क्या है, कैसे आपने Bevel यूज़ करना है वो आपके ऊपर है, ठीक है। आई होप आज के लिए इतना ही, ठीक है। Thank you so much.